सो गाइज, अगर आप भी अपने फेसबुक अकाउंट को PARMANENTLY DELETE करना चाहते हो तो आज का ये वीडियो आप आखिरी तक जरूर देखना। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने किसी भी फेसबुक अकाउंट को PARMANENTLY DELETE कैसे कर सकते हो। सब कुछ आपको एकदम हिंदी में सिखाने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। साथ ही अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज, सबसे पहले आपको अपना फेसबुक ऐप ओपन कर लेना है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने अपना फेसबुक ऐप ओपन कर रखा है। अब फेसबुक ऐप ओपन करोगे तो आपको दाईं तरफ कोने में ऊपर थ्री लाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब गाइज, जब इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा तो आपको आना है थोड़ा नीचे और यहाँ पे आपको नीचे सेटिंग एंड प्राइवेसी का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइज आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने एक नया पेज आएगा, तो यहाँ पे आपको सेटिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइज आपको सिंपल सा सेटिंग पे क्लिक कर देना है। सेटिंग पे जैसे ही क्लिक करते हो आपको यहाँ पे अकाउंट सेंटर का एक ऑप्शन मिल जाएगा और थोड़ा ध्यान से आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे आपको see more for account centre का एक ऑप्शन नीचे मिल जाएगा। तो गाइज सिंपल सा आपको सी मोर अकाउंट सेंटर के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके आपको आना होगा और यहाँ पे जैसे ही आप स्क्रॉल करके नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइज आपको पर्सनल डिटेल पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही पर्सनल डिटेल पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पेज दोबारा से ओपन हो जाएगा। अब थोड़ा ध्यान से नीचे देखोगे तो यहाँ पे आपको अकाउंट ओनरशिप का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसके ऊपर आपको दोबारा से क्लिक कर देना है। अब गाइस जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने एक नया पेज दोबारा से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पे आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने वो आपका फेसबुक अकाउंट आ जाएगा जिसको आपको डिलीट करना है। तो गाइज आपको अपने फेसबुक अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस टाइप का। अब यहाँ आपसे पूछेगा कि आप अपना फेसबुक अकाउंट कुछ दिनों के लिए डिलीट करना चाहते हो या PARMANENTLY DELETE करना चाहते हो। तो गाइज अगर आप अपना Facebook account PARMANENTLY DELETE करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है सेकंड वाला, डिलीट अकाउंट PARMANENTLY का। तो गाइज सेकंड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो गाइज यहाँ पे जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे अब आपसे एक ऑप्शन पूछेगा कि आप अपना अकाउंट PARMANENTLY क्यों डिलीट करना चाहते हो, रीजन बताइए। तो मतलब यहाँ पे पाँच छः रीजन आपको मिलेगा, कोई एक रीजन आपको सेलेक्ट कर लेना है जो आपका मन करे। कोई एक रीजन सेलेक्ट करने के बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइज आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे एक बार दोबारा से आपके सामने कुछ प्राइवेसी चीज़ें आएगा जिसे आप पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद आपको दोबारा से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आपके सामने एक और ऑप्शन आएगा PARMANENTLY DELETE ACCOUNT का। अब यहाँ पे आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन पूछेगा, मतलब आप अगर अपना इन्फॉर्मेशन कुछ फ़ोटो वीडियो डाउनलोड करना चाहते हो या नहीं डाउनलोड करना चाहते हो या अपना कोई प्राइवेट चीज़ें शेयर करना चाहते हो तो आप यहाँ से शेयर कर सकते हो। तो मुझे कुछ भी नहीं करना है, मुझे डायरेक्ट डिलीट करना है। तो नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपल सा आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे बस यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डाल देना है और पासवर्ड डालने के बाद सिंपल सा गाइज आपका अकाउंट PARMANENTLY DELETE हो जाएगा। तो गाइज अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो पे लाइक कर देना, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करना ताकि इस चीज़ के बारे में और लोगों को पता चल सके।